जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study Mantra by NK चैनल पर। इस चैनल पर आपको मिलते रहते हैं आईटीआई से संबंधित जानकारी तथा आईटीआई से संबंधित क्लासें। आज का जो हमारा वीडियो है वो आईटीआई में जो Workshop calculation science सब्जेक्ट है उसके मात्रक चैप्टर के बारे में है। मात्रक चैप्टर के बारे में थोड़ा सा हम लोगों ने पढ़ा था, उसके आगे आज हम लोग देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले एक ज़रूरी सूचना है आप लोगों के लिए कि स्कॉलरशिप की डेट बढ़ गई है। जिन लोगों ने आईटीआई में एडमिशन लिया था या किसी भी कोर्स में एडमिशन लिया है, तो अब स्कॉलरशिप आप 12 दिसंबर तक संस्थान में जमा कर सकते हैं। तो अगर किसी का स्कॉलरशिप फॉर्म अभी संस्थान में जमा नहीं हुआ है, रह गया है, तो तुरंत आके संस्थान में अपना फॉर्म जमा कर दे। अगर प्रिंट नहीं निकला है तो प्रिंट भी अभी निकल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं क्लास। तो आज की क्लास में सबसे पहले हम लोग देखेंगे टेम्परेचर या तापमान के जो मात्रक होते हैं उनका बदलाव कैसे होता है या उनके बीच में क्या संबंध होता है। तो तापमान के मुख्यतः चार मात्रक हैं, एक है डिग्री सेंटीग्रेड, एक है फ़ारेनहाइट, एक है र्यूमर और एक है केल्विन। तापमान का जो एसआई प्रणाली में मात्रक है वो केल्विन होता है, वो होता है केल्विन। और केल्विन की एक और ये विशेषता है कि केल्विन को माइनस में नहीं दिखा सकते हो। कहने का अर्थ है कि आप कह सकते हो कि माइनस दस, दस डिग्री सेंटीग्रेड कहीं का टेम्परेचर हो गया, पर आप ये कभी नहीं कह सकते हो कि माइनस में दो केल्विन टेम्परेचर हो गया है। क्योंकि माइनस में जब केल्विन में टेम्परेचर जाएगा तो इतना कम हो जाएगा कि हो सकता है गैसें भी वहाँ पर जमने लगे। इसलिए अगर आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा तापमान कभी निगेटिव या माइनस में नहीं हो सकता, तो आप बताओगे केल्विन। एसआई मात्रक पूछे तापमान का तो केल्विन। अब संबंध क्या होता है चारों मात्रक में? सी अपान हंड्रेड बराबर होता है आपका एफ, ऊपर लिखा हुआ भी स्क्रीन पर एक बार मैं दोबारा लिख देता हूँ, एफ माइनस बत्तीस बटे सौ बराबर आपका होता है आर बटे अस्सी। इसके अलावा के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे सौ, यहाँ पे स्पेस नहीं इसलिए मैं नहीं लिख रहा हूँ, ऊपर शायद पढ़ने में ना आ रहा हो, तो आपका हो जाता है सी अपान हंड्रेड एफ माइनस बत्तीस बटे सौ बराबर आर बटे अस्सी, फिर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे सौ। इसको अगर आप हल करोगे तो ये हल भी हो जाएगा। बेसिक फार्मूला यही है इसमें, जैसे कि सबके नीचे जीरो है तो आप जीरो से जीरो सब काट भी सकते हो, दो, दो से कट जाएंगे तो ये लगभग लगभग बन जाएगा सी अपान फाइव। फिर यहाँ पर आपका आ जाएगा एफ माइनस बत्तीस बटे में आपका कितना, ये नौ हो जाएगा। आप यहाँ पर आर बाई फोर हो जाएगा अगर इसको हल करेंगे फार्मूले को तो, और ये हो जाएगा के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे पाँच, ये हो जाएगा। ठीक है, लेकिन बेसिक फार्मूला यही है, सी अपान हंड्रेड एफ माइनस बत्तीस बटे सौ आर बटे अस्सी बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे सौ। आगे बढ़ते हैं, ऊष्मा के अगर मात्रक की बात करें तो ऊष्मा का मात्रक एक कैलोरी होता है और एक कैलोरी में जो है चार दशमलव दो जूल होते हैं। एग्जैक्टली जो उसमें होते हैं वो चार दशमलव एक आठ होते हैं। एक कैलोरी में चार दशमलव एक आठ जूल होते हैं, लेकिन हम लोग कैलकुलेशन में, गणनाओं में एक कैलोरी में चार दशमलव दो जूल का प्रयोग कर लेते हैं। एक अन्य मात्रक अगर हम बात करें तो उष्मा का मात्रक है ब्रिटिश थर्मल Unit और एक ब्रिटिश थर्मल Unit में दो सौ बावन कैलोरी होती हैं। इसके अलावा एक अन्य मात्रक है आपका सेंटीग्रेड हीट Unit और एक सी एच यू में चार सौ तिरपन दशमलव छः कैलोरी होते हैं। तो ये हैं ऊष्मा के मुख्य मात्रक। आगे बढ़ते हैं, हम वस्तुओं के मात्रक की बात करें तो आप सबको पता होगा कि बारह वस्तुएं मिलके क्या है, एक दर्जन बनाती हैं और बारह दर्जन मिलके एक ग्रुस का निर्माण करते हैं। तो अगर एक ग्रुस में पूछा जाए कितनी वस्तुएं होंगी या कितनी संख्याएं होंगी तो बारह बारह एक सौ चवालीस। तो बारह वस्तुएं मिलकर दर्जन बनाती हैं, बारह दर, बारह दर्जन मिलकर एक ग्रुस बनाते हैं। ये आपको मुख्यतः याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, संख्याओं के अगर अपवर्त की बात करें, ठीक है, तो आप सबको पता है कि के का मतलब, देखिए के का मतलब होता है दस की पावर तीन, तो यहाँ पर तीन जीरो से क्या बनता है के। ऐसे ही दस की पावर छः या अगर एक के बाद छः जीरो लिखे हैं तो मेगा बनता है, एक के बाद नौ जीरो लिखे हैं तो गीगा बनता है, मतलब दस की पावर नौ का मतलब होता है गीगा। बारह अगर दस की पावर हो जाएगी तो बनेगा टेरा, दस की पावर अगर पंद्रह हो जाएगी तो बनेगा पेंटा, और दस की पावर अगर अट्ठारह हो जाएगा तो बनेगा आपका एक्सा। ठीक है, तो अगर ये आपको इस क्रम को याद रखना है और पावर को तीन तीन बढ़ाते जाना है। अगर आपसे पूछे दस की पावर नौ का मतलब क्या है तो आप तुरंत बता दोगे दस की पावर नौ का मतलब गीगा होता है। ठीक है, ऐसे ही अगर हम माइनस में पावर की बात करें तो अगर दस की पावर माइनस तीन होगा तो उस चीज़ को कहा जाता है मिली। ठीक है, उस चीज़ को क्या कहते हैं, मिली कहते हैं। लेकिन अगर दस की पावर माइनस छः होगा तो उस चीज़ को माइक्रो कहा जाता है। इसके अतिरिक्त अगर दस की पावर माइनस नौ है तो इस चीज़ को नैनो कहा जाता है। ठीक है, अगर दस की पावर आपकी माइनस बारह हो गई तो उसको क्या कहते हैं, पीको कहते हैं। दस की पावर माइनस अगर पंद्रह है तो इस चीज़ को फैक्टो कहा जाता है, और दस की पावर माइनस अगर अट्ठारह है तो इस चीज़ को एटो कहा जाता है। तो ये हैं संख्याओं के मात्रक, इनको भी आप लोग याद रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, एक चीज़ आपको और याद रखनी है, अगर आपको मान लीजिए कहीं एक सेंटीमीटर को मिलीमीटर में बदलना है, मतलब सेंटी को किसमें बदलना है, मान लो मिली में बदलना है, तो आपको उसके लिए एक फार्मूला याद रखना है, milli centi decimetre deca hecto kilometre. इसको आपको क्रम में याद रखना है। क्या याद रखना है? मिली सेंटी, नीचे से milli centi decimetre deca hecto kilometre, ठीक है, मिली सेंटी डेसीमीटर। अब इसमें आप कुछ भी लगा सकते हो, milli centi decimetre deca hecto kilometre, क्रम यही रहेगा। मान लो आपको द्रव्यमान के मात्रक को बदलना है तो आप कह सकते हो milli centi deci gram deca hecto kilogram. बात समझ में आ रही है? मतलब इसमें आप कुछ भी लगा सकते हो, milli centi deci litre deca hecto kilo litre, milli centi deci watt deca hecto kilo watt, मतलब कोई भी मात्रा का आप इसमें लगा सकते हो। सीक्वेंस या क्रम जो है बिल्कुल आपका यही रहेगा, उसमें कोई अंतर नहीं आएगा जिस क्रम से ये चलता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब इसमें बदलाव कैसे करना है, जैसे कहा जाए एक किलोमीटर में कितने मीटर, तो आप गिन लोगे, ठीक है, कि ये कितने स्थान बाद है। क्या गिन लोगे, कितने बाद में है। जैसे किलोमीटर और हेक्टो के बीच में देखिए एक स्थान खाली पड़ा हुआ है, ठीक है। अगर आपको किलोमीटर से हेक्टो पे जाना हो तो एक खाली जगह यहाँ पे बीच में पड़ी हो जिसको क्रॉस करके जाना है, जिसको पार करके जाना है। किलोमीटर से अगर डेका में आना है तो आपको देखिए एक यहाँ पे खाली जगह और एक यहाँ पे खाली जगह, इसी खाली जगहों को हम गिन लेंगे। अगर किलोमीटर को मीटर में बदलना है तो आप गिनोगे तो कितने, एक दो और तीन, तीन स्थान आपको नीचे आना है। किलोमीटर से मीटर आने के लिए आपको तीन स्थान नीचे आना है। तो जैसे आप नीचे आओगे उतनी ही पावर बढ़ जाएंगे या उतने जीरो बढ़ जाएंगे। तो एक किलोमीटर में कितने मीटर, एक हज़ार मीटर हो जाएंगे। कहने का अर्थ है अगर किलोमीटर से या हमको मान लीजिए किलोग्राम से मिलीग्राम में बदलना है तो किलोग्राम यहाँ मिलीग्राम यहाँ है, गिन लो कितने स्थान नीचे, तो एक दो तीन चार पाँच छः। तो एक किलोग्राम में अगर मिलीग्राम आपको बताने होंगे तो दस की पावर छः बता सकते हो, या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि एक लिखने के बाद हमको क्या लिखना है, छः जीरो लिखने हैं, ठीक है, जैसे आपको सही लगे। कुल मिलाकर यहीं से आप बदल लोगे, नीचे से ऊपर जाओगे तो आप पावर माइनस में बढ़ाओगे। इस तरीके से आप जैसे पूछ लिया जाए आपसे एक किलोवाट में कितने वाट, तो किलोवाट यहाँ पर आएगा और वाट यहाँ पर आएगा। एक किलोवाट में दस के पावर तीन वाट आपके हो जाएंगे। कोई भी बदलाव आपसे पूछ लिया जाए एक मीटर में कितने मिलीमीटर, तो देखिए कितने स्थान का गैप है, गिन लो, नीचे आना होगा आपको तो दस की पावर कितना, तीन हो जाएगा सीधे सीधे, क्योंकि तीन स्थान क्या है, नीचे आना है। बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? बिल्कुल आपको जितना नीचे आना उतना गिन लेना, उस हिसाब से पावर बढ़ा देना। और इसको याद कैसे रखना है, ये आपकी एक राइमिंग भी बन रही है कि milli centi decimetre deca hecto kilometre, यहाँ पे भी राइमिंग बन जाएगी, milli centi decigram deca hecto kilogram, कोई बदलाव नहीं है। और उसके बाद आपको देख लेना कि हमको किस चीज़ से किस चीज़ में बदलाव करना है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात कर लेते हैं अश्वशक्ति, जो कि पावर या शक्ति का मात्रक है। तो शक्ति का मात्रक एसआई प्रणाली में Watt होता है। व्यवहारिक तौर पे हम लोग HP या अश्वशक्ति का भी प्रयोग कर लेते हैं किसके लिए, शक्ति के मात्रक के लिए। तो एक जो Watt होता है, एक जो HP होता है, वो 746 Watt के बराबर होता है ब्रिटिश प्रणाली में, और एक HP 735.5 होता है मीट्रिक प्रणाली में। प्रणालियां कई होती हैं, तो कुछ मात्रक होते हैं जो सभी प्रणालियों में एक जैसे चलते हैं, कुछ होते हैं जो बदल जाते हैं। तो शक्ति का मात्रक एक ऐसा मात्रक है जो दोनों प्रणालियों में अलग-अलग मान को प्रदर्शित करता है। तो अगर आपसे कहा जाए कि एक HP में कितने Watt होंगे ब्रिटिश प्रणाली में, तो आप बताओगे 746 Watt, और अगर मीट्रिक में पूछा जाए तो आप बताओगे 735.5 Watt होते हैं। ये दो अलग-अलग चीजें याद रखनी है। तो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य सूचना या क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। ये वीडियो अगर आपको लगता है सभी लोगों के पास पहुंचना चाहिए तो वीडियो को लाइक करें। अगर लगता है कि चैनल से आपको कुछ लाभ होगा तभी चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्यथा मैं लाइक सब्सक्राइब करने के लिए वैसे नहीं कह रहा हूं। अगर आपको लगता है कि इससे लाभ होगा और वीडियो आएगी तो हमारा फायदा होगा, तभी इस चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें। और अगर किसी को इस वीडियो की आवश्यकता है, लगता है किसी का इस वीडियो से लाभ हो पाएगा, तो उसके पास इस वीडियो को चाहें तो शेयर कर सकते हैं। जय हिंद।